तो जी यहाँ तक आप सभी ने देख लिया था किचन की कितनी सफाई हो चुकी थी। दराज वगैरह सारे ये बाहर निकाल दिए थे और जो वहाँ से साफ़ करना था साफ़ कर दिया था। बस अब यहाँ से शुरू करेंगे भाई <laughs> टोकरे। और हालत मत पूछिए, मेरी हालत बहुत ख़राब हो चुकी है। तो ये टोकरे बाहर लेके आ गए थे तो इनको यहाँ धोने लगी थी। तो ये ठीक है कि जो किचन में टोकरे लगे हुए हैं ये बाहर निकल जाते हैं और कईयों के किचन के नहीं निकलते। तो ये बात <laughs> मुझे सबसे अच्छी लगी है क्योंकि फिर अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। <clears throat> तो इनको ले आई थी मैं एक एक करके, अब धोने लगे हैं। और ये जो लक्कड़ का है ना, मतलब इसको भी मैं पानी के साथ और सर्फ के साथ ही साफ़ कर रही हूँ क्योंकि क्यों जब इस पे इतना पानी नहीं रुकेगा, साथ के साथ पानी गिरा के और धूप में रख देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लक्कड़ वगैरह ख़राब होने वाली कोई ऐसी बात नहीं है क्योंकि धूप बहुत तेज़ है साथ के साथ और इतना पानी नहीं मैं इसके ऊपर गिरा रही हूँ, थोड़ा ही <laughs> पानी इसके ऊपर गिरा रही हूँ। और फाइनली आज हमारी किचन जो क्लीनिंग अभियान चला हुआ था आज पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। बस अब किचन में और काम नहीं करेंगे, जितना भी काम था सारा आज ही हमने समाप्त कर दिया भाई, फतेह कर दिया आज। तो इनको धो के और फिर चलते हैं अंदर। जो किचन अभी तो वही है, दराज वगैरह ही वहाँ से जो था वो साफ़ हुआ है, बाकी तो अभी टींडरा भींडरा यानी कि बर्तन शर्तन डिब्बे सिब्बे सभी ऐसे पड़े हैं। वैसे बर्तन वगैरह मैंने मांज दिए हैं, साफ़ कर दिए हैं मतलब, और बस अभी सामान को समेटना है क्योंकि उसमें भी काफ़ी टाइम लग जाता है। और मैं पता क्या सोच रही थी, मैं सोच रही थी कि तीन तो हम बंदे हैं और कई बार तो एक ही प्लेट में तीनों के तीन खाना खा लेते हैं, और इतने सारे बर्तन, ये मेरे भगवान इतने बर्तन। तो आज मैंने सोचा कि इनमें से थोड़े ही बर्तन बाहर रखूँगी, बाकी सारे कवर करके ना रख देंगे, क्योंकि इतने बर्तनों की ज़रूरत नहीं है। और फिर ना ये मतलब किचन भी फिर ज़्यादा भरी भरी सी रहती है, तो कोशिश करेंगे जितना भी कम हो सके बाहर उतने ही कम बर्तन रखेंगे। और फिर जितने ज़्यादा बर्तन उतने ही गंदे भी हो जाते हैं भाई, ये बात भी है। ऐसा नहीं है कि हम कई बार एक ही प्लेट में खा लेते हैं तीनों, पर ये भी है कि जितने ज़्यादा बर्तन और उतने ही ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। तो आज मेरी कोशिश यही रहेगी कि कम से कम बर्तन बाहर रखेंगे, बाकी सारे बर्तन समेट के ना <laughs> रख देंगे।
अंदर रख देंगे, जब कभी ज़रूरत होगी तो निकाल लेंगे। वैसे फिर भी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर थोड़े बहुत भी मैं बाहर रखती हूँ, बाकी सारे कवर करके रख देंगे। तो ये ईशांत बेचारा लगा हुआ था ये भी मेरे साथ, तो सूख गए थे और इनको ले आई थी भाई अंदर, कुछ तो ईशांत ने लगा दिए, ईशांत ही ने लगाए हैं ये और ईशांत ही ने निकाले थे भाई, ये काम ईशांत का था। और ये ना मतलब यहाँ सेट नहीं आया था, इसमें एक कील निकली हुई थी, तो ईशांत ने देखा भी उसको ठीक करने लग रहा है। तो बेचारे की ईशांत की भी मेरे साथ आज हालत ख़राब, इसकी छुट्टी भी <laughs> बेकार गई। और इसके फादर साहब तो फ़रार हैं, छोड़ गए और फिर आके कहेंगे कि क्या किया, मतलब फिर हमारे ऊपर ही नखरे <laughs> झाड़ते हैं, दिखाते हैं हमें नखरे। तो वो तो पता ही नहीं है कि काम कैसे होता है घर में, क्या करते हैं। तो बस आदमी सारे ऐसे ही होते हैं या बस हमारा ही बंदा ऐसा ही है, ये मुझे नहीं पता, पर हमारा बंदा ऐसे ही है। मतलब इसको ये रहता है कि हम सारे दिन फ्री बैठे हैं, बस हम कुछ नहीं करते हैं। और मैं ना साढ़े पाँच बजे इस काम में से निपटी थी और बस फिर तो भाई मेरी हालत ख़राब हो गई थी लास्ट में जाके। और कल वीडियो मतलब बनाई तो थी पर अपलोड नहीं कर पाई, कल करनी थी ये तो, क्योंकि दो हमने वीडियो बनाई थी, मतलब एक ही दिन का काम था ये सारा, तो इसको हाफ हाफ <laughs> कर लिया था। तो नहीं तो फिर आपको पता ही है वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, फिर उसमें ज़्यादा कोई इंटरेस्ट भी नहीं लेता है ना। तो ईशांत यहाँ भी मैगी बनाने लगा था, मैंने बताया था ना, तो बीच में मैगी तो बनाई थी हमने, दो पाउच थे टेन टेन वाले <laughs> तो वो बस वो बनाई और खाई, बाकी पानी पी पी के काम करते रहे। और जो बाकी के बर्तन और निकले थे थोड़े बहुत उनको करने लगी थी। तो ये देखिए भाई साथ के साथ चल रहा है, चल रहे हैं दोनों काम। तो अब थोड़ा सा निशांत ने मैगी बना दी, तो मैगी खा पी के फिर से मतलब डिब्बे वगैरह ये सूख गए थे और इनको लगा देते हैं। थोड़ा बहुत रेस्ट किया पाँच दस मिनट के लिए, और जितना हो सकता है बर्तन जैसे कि कम ही बाहर रखेंगे। और ये हमारे बर्तन अब रखने की बारी आ चुकी है, सूख भी गए हैं। तो अब मैं सोच रही हूँ कि कैसे कहाँ कहाँ इन बर्तनों को किस हिसाब से रखूँ, कि बीच बीच में <laughs> मैं मतलब ऐसे आराम से भी बैठ जाती थी, सोचती थी कि कैसे क्या करूँ, मतलब बहुत भाई बहुत पता नहीं इतना मतलब सोचना भी मुझे पड़ रहा था कि कैसे क्या काम करूँ, किस कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ से ख़त्म करूँ, क्योंकि सारी किचन भरी पड़ी थी।
और जो बर्तन बाहर चाहिए थे मुझे बाहर रखने हैं वो बाहर रख लिए, और जिनको उठा के रखना है मतलब मुझे ज़रूरत नहीं है तो उनको रख देंगे अलग से टोकरे में। और जी ये टोकरे तो लगे हुए हैं चार पांच दराज से, और इससे अलग दो टोकरे और हैं मेरे पास, तो एक टोकरे में वो बर्तन भर देंगे जिनकी ज़रूरत नहीं है मुझे, और कपड़े से कवर करके फिर रख देंगे, जब ज़रूरत होगी तो ले लेंगे, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। तो इस तरह से भाई सारे बर्तन एडजस्ट कर देंगे, है ना, बाहर रख लेंगे कुछ और बाकी के सारे पहुंचा देंगे अंदर। और ये तो बोल ही रहे थे आके बर्तन कहाँ गए, मैं क्या है मैं बर्तन <laughs> पहुंचा दिए जहाँ पहुंचाने थे, तो इनको बर्तन कम नज़र आ रहे थे, तो फिर मैं क्या अब तो रख दिए हमने उठा के बर्तन, क्या करना ज़्यादा बर्तनों का। और इस टाइम तो भाई थक गई थी मैं पूरी तरह से, और ईशांत को बोल रही थी भाई अब क्या करें, चाय पिए या क्या करें, थकावट बहुत ज़्यादा हो चुकी है। और बस अब थोड़ा ही हमारे पास काम बचा है, आ, मतलब काम क्या बचा है, ये यहाँ से मंजा निकालना है। और आ, मुझे ना अपनी किचन की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि किचन बहुत बड़ी सी है, खुली ढिली है, और मेरा मन करता है कि मैं ऐसे ही किचन में मंजा लगा के <laughs> सो जाऊं, किचन में ही रहूं बस, है ना। तो अच्छा लगता है यहाँ पे जब मंजा है, मंजे पे बैठ के काम करो ना तो अच्छा लगता है। सर्दियों में कई बार आपने देखा होगा कि हम किचन में ये मंजा कर लेते हैं और यहीं बैठ के फिर गर्मा गर्म जैसे साग बनाते हैं तो मक्की की रोटी यहीं बैठ के ही शांत और खाते हैं, गद्दा लगा लेते हैं इस मंजे पे, तो अच्छा गर्मा गर्म एक एक रोटी बनती है और खाते हैं तो मज़ा आ जाता है। और जैसे परांठे वगैरह है ना, तो अच्छा लगता है यहाँ बैठ के खाना भी इस तरह से। तो ये बात अच्छी है मेरे किचन की, बड़ी है, खुली ढिली मस्त किचन है एकदम से। मुझे भी अपनी किचन सबसे ज़्यादा पसंद मुझे अपनी किचन ही है। तो अभी शांत को बोलते हैं भाई बर्तन तो यहाँ से उठ चुके हैं और यहाँ से अब ये जो मंजा है ना इसको निकलवाते हैं पहले। ईशांत निकाल देगा इसको क्योंकि इसमें ज़्यादा वजन नहीं है।
और अब भाई थोड़ा ही सामान बचा है, तो ये कुछ प्लेट्स वगैरह चम्मच वैसे थे, ये हमने गए थे हम कहीं तो लिए थे, मतलब घूमने गए थे ना, तो रास्ते में खाना भी बना के ले गए थे, तब खाया था ना, तब की ये बच्ची पड़ी है, तो इनको भी रख दिया। और अब ये बोतल वगैरह रह गई है तो इनको भी रख देते हैं। और ईशांत को मैंने लगा दी है आवाज़ कि ईशांत भाई अब आजा और थोड़ी सी हेल्प और कर दो। पोछा रह गया है। और ऊपर से ना एक मैं भूल गई हूँ, मुझे ना जो ये किचन वाली विंडो है ना ये साफ़ करनी है, मैं भूल गई, पहले करनी थी वैसे ये साफ़, तो अब करूँगी। तो साथ के साथ इसको जब मतलब किचन के ये पोछा लगाएंगे ना, और ये रह गए टोकरे वाले तो साफ़ हो गए, बाकी के दो तीन ये दराज है ना बाहर से साफ़ करना रह गए हैं, इनको साफ़ करूँगी। तो ये आ गया भाई ईशांत और निकाल देगा यहाँ से मंजे को। और ये कह रही हूँ मैं, ये खिड़की रह गई थी, ये मुझे याद ही नहीं रही, तो बाद में याद आई है। मैं क्या चलो इसको भी साफ़ कर देते हैं। और देखिए भाई, चाहे तो दस दिन में साफ़ करो, चाहे हफ्ते में साफ़ करो, चाहे महीने में, चाहे दो महीने में, तो पता नहीं कैसे इतनी मिट्टी आ जाती है। और जबकि ये ना हमेशा बंद रहते हैं, इससे बाहर जो शीशे वाली है वो खिड़की मैं मतलब कभी-कभी खोलती हूँ इनको, तो पंखा लगा हुआ है किचन में तो खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो फिर भी ना इतनी गंदी हो जाती है। अभी देखना इनमें से ना इतनी मतलब बहुत, और मेरे ऊपर ना कॉकरोच चढ़ गया था छोटा सा, तो ईशांत को बुलाया था, मैं क्या देखियो मेरे पीछे कुछ है क्या। और अभी मैं दिखाती हूँ कि इस जो खिड़की है ना जाली वाली, इसमें से इतनी मिट्टी निकली बहुत ज़्यादा, और बंद होने के बावजूद भी, मतलब बाहर शीशे वाली खिड़की है वो बंद रहती है, तब भी इतनी मिट्टी, मैं देख के खुद हैरान कि भाई जितनी मर्जी सफाई कर लो और फिर भी ना इतनी धूल मिट्टी हो ही जाती है। कमाल है, मैं तो ये खुद हैरान रह गई जब मैंने कपड़े धोने वाले ब्रश से साफ़ किया। वो तो मैं वैसे ही ब्रश ले लिया था, ईशांत को बोला कि ब्रश देना, तो मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कितनी मिट्टी निकलेगी। ये देखिए कैसे मिट्टी धुएं की तरह उड़ रही है, ये देखिए भाई, मुझे भी अंदाज़ा नहीं था कि इस तरह से इसमें से मिट्टी निकलेगी <laughs> तो इतनी मिट्टी निकली भाई इसमें से, कमाल है, है ना।
और कल से भाई फिर और रूम में लगेंगे। <laughs> तो एक रूम की तो मैंने कर दी थी भाई, वीडियो डिलीट हो गई है, क्लीनिंग, डीप क्लीनिंग हो गई थी एक रूम की, तो बेडरूम की जिसमें हमारा पूरा दिन बीतता है आप सभी को पता। तो वो वीडियो भी बहुत मस्त बनी थी भाई, पर वो गलती से डिलीट हो गई है। सच में वो वीडियो तो बहुत अच्छी थी। और फिर उसके बाद हमारे रह जाते हैं दो रूम और, तो उनको साफ़ करेंगे। और उस रूम में भाई जो वो दीवार ख़राब हो गई थी ना ग्रीन वाली, तो उस पे पेंट करना है। बाकी हमारा जो प्लान था ना पेंट करवाने का वो चेंज हो गया, क्योंकि काम दूसरे बढ़ गए थे भाई। कोई मतलब कोई क्या वो जो अलमारी थी उसमें डिमक लगी हुई थी ना, वो निकल के ही ईशांत के पापा के ऊपर गिर गई। तो एक तो उसको ठीक करवाना था करवाना था क्या वो नई बननी थी, तो हमने लोहे की बनवाई। तो फिर जो लोहे की बनवाई ना इसके लिए बनवाई थी, तो वो दूसरे रूम में लगवा दी। और फिर अभी इसको देखते हैं लकड़ की ही बनवाएंगे। और बस फिर इसलिए प्लान चेंज हो गया, क्योंकि बजट के हिसाब से चलना होता है ना, तो थोड़ा सा अब बजट ख़राब हो गया था। तो फिर अगली बार देखेंगे। वैसे साफ़ है, कली वगैरह की पेंट वगैरह की इतनी ज़रूरत नहीं है, आपको वीडियो में दिखता ही होगा कि बिल्कुल साफ़ पड़ा है। तो बस वही हमारी बरसात की वजह से दीवार ख़राब हुई थी, उस पर खुद ही मैं करूँगी <laughs> और वीडियो में देख लेना, है ना। तो ये देखिए भाई, किचन से पूरा एक कट्टा कबाड़ का निकल चुका था। तो अब इनको साफ़ करने लगी। मैं कह रही हूँ किचन से ना मैंने एक कट्टा कबाड़ का निकाल दिया, इतना मतलब कबाड़, मतलब वो भी सामान मैंने फेंक दिया, मतलब जो लिया तो था पर मैंने यूज़ नहीं किया, मतलब यूज़ करना उसको इजी नहीं था। कई बार हम ऐसा सामान ले लेते हैं कि देखने में तो काफ़ी अच्छा लगता है, हाँ हम इसको यूज़ कर लेंगे या कुछ भी, तो वो कई बार बेकार निकलता है, तो चलता नहीं। तो वो काफ़ी सालों से रखे थे, तो मैंने आज वो कूड़ेदान में डाल ही दिए। मन तो नहीं था कि मैं इनको गेर दूँ, पर फिर भी मैंने गिरा दिए। और हमारे।